गरमंदी डौक्टर नहोता मिश्रा ने कहा श्री महा का लोक शिव का अद्भुद अकल्पनी और अलावकिक संसार है। उन्होंने द्वादश ज्योते लिंग का वर्णन संस्कृत श्लोक के साथ किया। डॉक्टर मिश्रा ने कहा कि श्री महाकाल लोग संस्कृतिक और विकास का संगम द्वार है। समुचे शिव परिवार की पूजे उपस्थिति और अध्भुत शिल्प महाकाल लोग को अकलपनी और अलौकिक बनाता है। महाकाल लोक शिव का अध्भुद्ध, अकल्पनी और अलौकिक संसार है। तिव्यता, भाविता और आध्यात्मिक्ता के इस संगम के श्रण का साक्षी होगा पूरा देश। हमारे महाकाल के बारे में बहुत कहावते हैं। अकाल मर्ति वो मरे जो काम करें चांडाल का और काल उसका क्या बिगाड़े जो भक्त हो महाकाल का। बारा जोत्र लिंगों में सबसे महत्पून जोत्र लिंग बाबा महाकाल माने गए। हमारे यां बारा जोत्र लिंगों के दर्सम भी चारो पीठ की तरह ही होते हैं। और प्राता इस्मनी बताए गए हैं सब्त जन्म कर्तम पापम इस्वरे विनेश्यत्म यह बातार बारह जोत्रिलिंग है जिसमें से प्रमक्म हमारे बाबा महाकाल है जो काल के कबाल पर है जो भाग्य के भाल पर है जो है आदियोगी ईश्वर जै हो जै हो काल जै ही महाकालेश्वर करोडों भक्तों का अटल विश्वास सदियों की आस्था पर्मानंद का आभास ये है श्रत्था का स्वरनिमकाल दिव्य भव्य महाकाल बारा जोतिर लिंगों में केवल एक दक्षन मुखी शिव का रूप विशाल भगवान महाकाल बार के आशेवाद से मुख्य मंत्री श्री शिवराद जुन्ह के नेत्रित्व में 47 हेक्टर के परिसर में नम निर्मित श्री महाका लोग दर्शन हेदु तयार है संकर का संस्क्रित σहरल है शंकर का अर्थ संस्कृत में होता है शम करोती स्था शंकरा यानि जो कल्यान करे वही शंकरा हमारे यशस्वी प्रधान मंत्री श्री नरेद्र मोदी 11 अटूबर को साइन 6 बजे लोकारपण करेंगे श्री महाकाल लोकार महाकाल महाराज की इच्छा से ही उनके परिशत का विस्ताथ सिवी लिलाओं के सांथ किया गया है एक अद्भुत रचनावा हुई है जिसका नाम स्री महाकाल लोक रखा गया है ये भारत के सांज्कृतिक फुनक उठान का योग है पहले के दावनाथ, त्रकासी विस्तुनाथ रमहाकाल मावार आईए इस अद्भुत आध्यात्ने कुछव के हम सांख्षी बने जै भागार आप देख रहे हैं तखल न्यूल